शेमारू के नए वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें।
दानी माँ, दादू, अगर आपको लगता है मैं गलत हूँ तो आपको पूरा अधिकार है मुझे डांटने का, पर अगर आपको लगता है कि मैं गलत नहीं हूँ तो आपको कन्यादान के बिना ही मुझे अपनी बहू स्वीकारना होगा।
ईशाना, अब अब तुम भी इन सब बातों को भूल जाओ बेटा, भूल जाओ।
नहीं दानी माँ, मेरे माँ बाप की एक कड़वी सच्चाई भुला पाना मेरे लिए आसान नहीं।
ईशाना बेटा, अतीत में जो कुछ भी हुआ उसे भूल जाओ। अब हम एक नए रिश्ते की शुरुआत करने जा रहे हैं और हमने तो तुम्हें मन से अपनी बहू मान लिया है। कन्यादान की ये रस्म, सिर्फ ये विधि बाकी है बेटा।
हाँ ईशाना बेटा, इस रस्म को भी हो जाने दो, और किसी के लिए नहीं तो अपने प्यार आर्यन की खातिर कन्यादान की रस्म को होने दो बेटा।
ठीक है, अगर आप लोग चाहते हैं कि कन्यादान की विधि पूरी हो तो कन्यादान जरूर होगा। कन्यादान मेरे मामा पापा नहीं, भैया और भाभी करेंगे।
कुछ मत कहो काम्या, कुछ मत कहो, मैं कुछ सुनना नहीं चाहता। तुमने इतने साल मुझे अंधेरे में रखा, इतनी बड़ी बात तुमने मुझसे छुपाई, मुझसे। उस आदमी ने जिसने हर कदम पर तुम्हारा साथ दिया, तुम्हारे हर हाँ में हामी भरी, उससे तुमने इतनी बड़ी बात छुपाई काम्या।
Why? Why the hell did you do this?
I am sorry, I am sorry, मुझे माफ कर दो।
मम्मा, आपकी बेटी आपसे नाराज है, पर आपका बेटा हमेशा आपके साथ है, हमेशा।
Thank you बेटा, thanks, thank you very much. आदि, परी भाभी एकदम माँ की छवि है ना?
हाँ ईशाना, लेकिन ईशाना मैं क्या कहूँ, मुझे समझ नहीं आ रहा है। सच कहूँ ईशाना, मुझे ऐसे लग रहा है कि मैं तुम्हारा मैं तुम्हारा दोषी हूँ। ईशाना, ईशाना मेरी वजह से तुम्हारे मम्मी डैडी कन्यादान।
लेकिन ईशाना, जो हुआ उसे भूल जाओ और उन्हें भी माफ कर देना।
क्या तुम उन्हें माफ कर सकते हो कभी?
देखो ईशाना, इस सवाल का
इस सवाल का जवाब देना इतना आसान नहीं, क्योंकि जो गुनाह उन्होंने किया है वो माफी लायक नहीं है ना?
नहीं ईशाना, ऐसी बात नहीं है।
आदित्य, अब बताओ, सच्ची बात जुबान पर रख। तुम कुछ कहो या ना कहो, पर मैं एक बात सच सच कहती हूँ आदित्य, मामा पापा के हाथों मेरा कन्यादान नहीं हुआ उसका दुख नहीं है मुझे, क्योंकि उससे भी बड़ा दुख मेरे दिल में है। वो दुख जो मैं तुम्हारे लिए महसूस करती हूँ। आदित्य, तुम बताओ या ना बताओ, पर मुझे पता है तुम तुम कितना दुख महसूस कर रहे हो, तुम किस दौर से गुजर रहे हो मुझे पता है। आदित्य, जिन्होंने तुम्हारी खुशियां छीनी है उन्हें माफ करना मेरे लिए मुमकिन नहीं। आदित्य, मैं तुम्हें बहुत चाहती हूँ। तुम्हारी चाहत हमेशा मेरे दिल का और मेरी जिंदगी का हिस्सा बनी रहेगी, और उसी चाहत में मैं अपनी जिंदगी खुशी खुशी गुजार दूंगी आदित्य।
ईशाना बेटे, देखो आर्यन के मन में कुछ नहीं है, उसके दिल में कोई नाराजगी नहीं, इसलिए तुम भी पुरानी बातों को भूल जाओ बेटा।
आखिर को तुम्हारे माँ बाप हैं ये। ईशाना, अपने मम्मी पापा के पैर छू, उनका आशीर्वाद लो।
आदित्य बहुत अच्छे हैं, उनका दिल मोम का है, पर मेरा नहीं।
देखो ईशाना, बच्चों के लिए अपने माँ बाप दुनिया की सबसे बड़ी नेमत होते हैं। अपने माँ बाप के लिए दिल में इतनी देर तक नाराजगी रखना ठीक नहीं है। वो तुम्हें पग फेरे की रस्म के लिए लेने आए हैं। जाओ बेटा, तैयार हो जाओ।
नहीं दादू, अब यही मेरा घर है। उस घर से मेरा कोई रिश्ता नाता नहीं है। मैं आदित्य थापर की पत्नी हूँ, Mister and Missus Abhay Parashar. कौन है मैं नहीं जानती। आज के बाद ना उस घर के तरफ कभी मैं मुड़कर देखूंगी, ना कभी उस घर में मैं अपने कदम रखूंगी।
ईशाना बेटे, अरे कितनी सजा दोगी अपने माँ बाप को? तुमने इन्हें कन्यादान नहीं करने दिया, इससे बड़ी सजा इन दोनों के लिए क्या हो सकती है?
ये तो इससे भी बड़ी सजा के हकदार है। इन्होंने पच्चीस साल तक एक बेटे को अपने परिवार से दूर रखा, एक भाई को अपने बहन से दूर रखा। पच्चीस साल के गुनाह को मैं कुछ घंटे में कैसे माफ कर दूं?
देखो ईशाना बेटा, मानता हूं कि आर्यन को खोकर हम बहुत बड़े दुख से गुजरे हैं। प्रिंस और रानी इस दुख को अपने दिल में ही लिए इस दुनिया से चल बसे, लेकिन वो हमारे अतीत का दुख था।
आज हमारी खुशियां हमारे पास हैं, हमारा आर्यन बेटा हमारे पास है, और इसी खुशी की खातिर हमने अपने सारे पुराने दर्द और दुख भुला दिए हैं। बेटा, तुम भी आज की खुशियों में किसी दर्द के रंग को मत खोलो, माफ कर दो इन्हें। माँ बाप हैं तुम्हारे बेटा।
ईशाना बेटा, तुम जानती हो बेटा कि तुम तुम हमारी जान हो, हमारे दिल का टुकड़ा हो बेटा। हमसे इस तरह मुंह मोड़कर हमें इतनी बड़ी सजा मत दो प्लीज।
सजा? कभी आपने सोचा पापा कि आदित्य को उसके परिवार से दूर रख के आपने उसे कितनी बड़ी सजा दी है?
परेशान अब तो सब ठीक है ना? जो बिछड़े हुए थे वो वो मिल गए।
भैया मिल तो गए हैं, पर इतने साल रिश्तों में जो दूरियां रही हैं उसके लिए जिम्मेदार कौन? अगर कल कोई हमें अलग कर दे तो क्या उस इंसान को आप माफ कर पाएंगे?
ईशाना, माफ करना भी एक बहुत बड़ा बड़प्पन है।
प्लीज भाभी, मेरा दिल आपकी बातें समझ नहीं पा रहा। आपका दिल तो बहुत बड़ा है, दूसरों का दर्द देख के आपको दर्द होता है, दूसरों की आंखों में आंसू देख के आपकी आंखें नम हो जाती है। अभी आप जिनकी पैरवी कर रही हैं, खैर वो तो आपके अपने हैं, अपने हो चुके हैं।
ईशाना बेटा, बात समझने की।
तानिमा प्लीज, जो करने के लिए मेरा दिल नहीं मान रहा उसे करने के लिए मुझे मजबूर मत कीजिए। बार बार ना कहना मुझे अच्छा नहीं लगता।
आपकी और दादू की मैं बहुत इज्जत करती हूँ। आज के बाद मैं अपने मायके में कभी कदम नहीं रखूंगी। मेरा ससुराल ही मेरा घर है, मेरी दुनिया है, मेरा संसार है, और यहाँ के लोग मेरे अपने हैं।
ईशाना, तुमने अपना फैसला सुना दिया ना, तो आप सब अब मेरा फैसला भी सुन लीजिए। तुमने कहा कि तुम्हारा ससुराल ही तुम्हारा संसार, तुम्हारी दुनिया है, तो मेरे लिए भी मेरा ससुराल मेरा सब कुछ है। अगर ईशाना अपने मैके में अपने माँ बाप से मिलने नहीं जाएगी तो आज के बाद मैं भी इस घर में कदम नहीं रखूंगी।
परी, ये तो क्या कह रही है?
दानी माँ, आपको मेरी कसम, आप कुछ मत बोलना।
लेकिन
भाभी, पर पर ये तो आदित्य के गुनाहगार है, इस परिवार के गुनाहगार है, लेकिन दादू और दानी माँ ने क्या गुनाह किया है? आप उन्हें किस बात की सजा दे रही है?
बात दोष या सजा की नहीं है ईशाना। शादी के बाद एक औरत का उसका मान सम्मान अपने ससुराल से ही जुड़ा होता है। उसका सर उसके ससुराल के मान या सम्मान से उठता है या झुकता है। यही एक पत्नी और एक बहू का फर्ज है जिसे मैं निभाऊंगी।
लेकिन परी, अभी अभी तो नए रिश्ते बने और तुम।
भैया, अब आपकी बहन के लिए सबसे बड़ा रिश्ता उसका ससुराल ही है।
लेकिन
दादू प्लीज, आपने और दानी माँ ने ही तो मुझे ये शिक्षा दी है कि शादी के बाद सारे रिश्ते, उनको जोड़ के रखना, उनको समझदारी से चलाना एक औरत की जिम्मेदारी होती है। मैं तो बस आप दोनों के बताए रास्ते पर चल रही हूँ दानी माँ। ईशाना, जिस दिन तुम अपने माँ बाप से मिलने अपने घर आओगी, उसी दिन मैं भी इस घर में कदम रखूंगी। तब तक के लिए इस घर के सारे रास्ते भी भूल जाऊंगी। परी,
जिन लोगों ने ठुकराया उनके सम्मान के खातिर, अपनों को भुला के वो चली है। ओ, तोड़ दिया दिल अपनों का, मोड़ लिया मुंह उस घर से, जिस आशियाने में पली है। ओ, पहला बस पिया का घर है, बाकी सब दूजे दर है। पली बड़ी है इन्हीं संस्कारों में, वो रहने वाली महलों की, वो रहने वाली महलों की।
कितने लाड से पाला ईशाना को, और आज आज उसने सबके सामने सबके सामने इस तरह हमें अपनी बेटी दुश्मन हो गई, अपनी बेटी दुश्मन हो गई। उसने उसने एक बार भी नहीं सोचा कि उसकी मम्मा के दिल पर क्या बीतेगी। वो वो कहती कि हमसे उसका कोई रिश्ता नहीं रहा, हमसे कोई कोई रिश्ता कोई रिश्ता नहीं रहा।
ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है। अबे ये ये इस मनहूस की वजह से हुआ है। क्यों ऐसे देख रही हो जैसे कि कुछ जानती ही नहीं? तुमने ही बताया ना ईशाना को, तुमने ही बताया ना मेरी बेटी को आदित्य की किडनैपिंग के बारे में, तुम्हें नहीं बताया ना?
नहीं मम्मी जी, मैंने किसी।
चुप रहो तुम, तुम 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 भोले बनने का नाटक मेरे सामने मत करो। तुम तुमने बताया ना ईशाना को, तुम्हारे अलावा और कौन बता सकता है उसे? मैं मैं जानती हूँ सावित्री ने मुझसे वादा किया था कि वो अपनी जबान कभी नहीं खोलेगी। मैं मैं जानती हूँ कि तुम्हें सावित्री से ये बात पता चली है और तुम्ही ने तुम्ही ने ईशाना तक ये बात पहुंचाई है। बस, मुझे कोई सफाई नहीं चाहिए तुमसे, समझी तुम? माँ और बेटी के बीच जो दीवार तुमने खड़ी की है ना, उसके लिए मैं तुम्हें कभी माफ नहीं करूंगी, कभी माफ नहीं करूंगी। लेकिन एक बात याद रखना तुम परी, ईशाना मेरी बेटी है, वो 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 मेरे पास जरूर वापस आएगी, वो आएगी मुझसे मिलने, आएगी वो। लेकिन आज अपने मायके में खड़े रह गए, जो वचन तुमने लिया था, अब अब मैं मैं वो वचन तुमसे निभवाऊंगी। तुम्हें अपने मायके का और अपने मायके वालों का सुख कभी नहीं लेने दूंगी। तुमने मेरी जिंदगी में जहर घोला है ना, अब तुम्हारी जिंदगी का सबसे बड़ा जहर मैं बन जाऊंगी। ये वादा है मेरा तुमसे।